अस्सलाम वालेकुम। आज मैं आपके साथ शेयर करूंगी street style tawa chicken piece की रेसिपी, जो एकदम चटपटा मसालेदार सा बनकर तैयार होता है, बहुत ज़्यादा टेस्टी बनता है। तो ट्राई ज़रूर कीजिएगा और रेसिपी पसंद आए प्लीज़ वीडियो को लाइक, चैनल को सब्सक्राइब और अपने फैमिली और फ्रेंड्स में शेयर कर दीजिएगा। तो चलिए देख लेते हैं इस रेसिपी को कैसे बनाया। तो यहाँ पर हमने लिया है एक किलो चिकन। देखिए तीन बड़े बड़े पीसेस लिए हैं, leg piece, full leg piece लेने हैं इस तरह से। अच्छे से पहले हमने इनको क्लीन कर लिया। अब इसमें लगाने हैं हमें कट्स, तो गहरे गहरे कट्स लगा लेंगे ताकि जब हम इसको मैरिनेट करें, मसाले लगाएं ना, तो वो अंदर तक इसके फ्लेवर्स जाएं और चिकन एकदम सॉफ्ट बनकर तैयार हो। तो देखिए इस तरह से आपको गहरे गहरे कट्स लगा लेने हैं। तो यहाँ पर हमने तीनों पीसेस में देखिए कट्स लगा लिए हैं और इसके जो पीछे की साइड है उधर भी लगा दिया है ताकि मसाले सब आ, मतलब सभी साइड पे अच्छे से लग जाएं। अब एक पैन रख लिया है, यहाँ पर इसका मसाला तैयार करेंगे। तो इसके लिए यहाँ पर टू टेबल स्पून साबुत धनिया ऐड करेंगे और वन टीस्पून ज़ीरा ऐड करेंगे। और यहाँ पर हमने लिए तीन सूखी साबुत लाल मिर्च और दो हरी इलायची। ये तीखी वाली मिर्ची होती है ना, तो यहाँ पर मैंने तीन ली हैं। अगर आप कश्मीरी साबुत ले रहे हो तो तीन से चार या फिर चार से पाँच भी डाल सकते हैं। अब मसालों को हल्का सा रोस्ट कर लिया, बिल्कुल भी जलाया नहीं है, और इनको फिर ठंडा कर लिया। उसके बाद मिक्सी जार में डालकर इसका एक फ़ाइन पाउडर बनाकर तैयार कर लेना इस तरह से। अब इसको साइड कर देंगे। यहाँ पर हमने एक मिक्सी जार लिया है, इसमें ऐड करेंगे देखिए तीन हरी मिर्च, ये मोटी वाली हरी मिर्च ली है, ये तीखी नहीं होती। दो टमाटर, एक मीडियम साइज़ का प्याज, जिसको इस तरह से रफली कट कर लें और इसको ऐड कर दिया है मिक्सी जार में। अब इसमें जाएगा देखिए अदरक लहसुन का पेस्ट, वन टेबल स्पून अदरक लहसुन का पेस्ट डाल लीजिएगा। और अब ऐड करेंगे जो मसाला हमने पीस कर रखा हुआ था ना, पाउडर बनाया था, वो ऐड कर देंगे। और अब ऐड करेंगे हम दही। तो यहाँ पर मैं टू टू टेबल स्पून दही ऐड कर दूँगी। और अब इसका हमने एक फ़ाइन पेस्ट बनाकर तैयार कर लेना है। तो देखिए ये पेस्ट हमारा बनकर तैयार हो चुका है, अच्छे से ब्लेंड कर लिया है इस तरह से बारीक सा। अब देखिए इसको साइड कर देंगे। यहाँ पर हमने एक बोल रख लिया है बड़ा सा, जो हमने मसाला पीसा है ना, उसको इस बोल में ऐड कर देंगे। अब इसमें ऐड करेंगे नमक। तो नमक आप अपने टेस्ट के अकॉर्डिंग कर लीजिएगा। तो यहाँ पर मैंने one and half teaspoon, डेढ़ छोटा चम्मच नमक ऐड कर लिया है। अब देखिए अच्छे से मिक्स कर लिया। उसके बाद चिकन के पीसेस लेने हैं और मसाला खूब अच्छे से लगा देना है। जो हमने कट्स लगाए ना उसमें भी अच्छे से भर दीजिएगा मसाला और सभी पीसेस में इसी तरह देखिए लगा लेंगे। तो खूब अच्छे तरीके से आप लगाएंगे ना तो बहुत अच्छा टेस्ट आएगा। मसाला अच्छे से पीसेस पर लगा दिया है। जो मसाला मैरिनेशन बचा है उसको साइड करेंगे, इसका यूज़ बाद में करेंगे। अब जितना टाइम है आपके पास उतनी देर आप इसको फ्रिज में रखकर मैरिनेट कर सकते हैं। अब देखिए यहाँ पर हमने लिया है दही, एक कप दही लिया है। वन टीस्पून चाट मसाला पाउडर डालेंगे अच्छे से चटपटे फ्लेवर के लिए। वन टीस्पून काली मिर्ची का पाउडर डालेंगे और हाफ टी स्पून से थोड़ा सा कम नमक डालेंगे, क्योंकि ये दही का नमक है, मसाले का नमक हमने पहले ही ऐड कर दिया था। अब जो मैरिनेशन बचा था ना वो टू टेबल स्पून, दो बड़े चम्मच हमने इसमें मैरिनेशन भी मिला देना है। इस तरह से मिक्स कर देंगे।
और इसमें डालेंगे एक लेमन जूस। तो ये जो मसाला है ना दही के साथ बना रहे हैं, ये डालेंगे ना जो हम चिकन पर, तो चिकन हमारा एकदम चटपटा स्पाइसी सा बनकर तैयार होगा। तो देखिए खूब अच्छे से मिक्स कर लिया। अब यहाँ पर हमने इस तरह की एक जाली ले ली है और चिकन के पीसेस लगा देंगे। अगर आपके पास तंदूर है, बारबेक्यू है, तो इस टाइम पर इसको अच्छे से तंदूर में इसको बेक कर लें, या फिर बारबेक्यू है, अंगीठी है, तो कोयलों पर सीखों पर लगाकर अच्छे से इसको सेक लें। तो यहाँ पर क्योंकि घर में मोस्टली होता नहीं है, तो ये इस तरह की जाली पर आप गैस पर फ्लेम को हाई कर कर इस तरह से इसको थोड़ा सा देखिए सेक लें। इससे ये होगा मसाले भी अच्छे से लग जाएंगे चिकन के ऊपर और थोड़ा सा जो स्मोकी सा फ्लेवर है ना वो भी आ जाएगा। तो देखिए यहाँ पर इस तरह से जब कलर आ गया ना तब हमने इसको निकाल लेना है। तो फ्लेम को यहाँ पर हमने बंद कर दिया है। देखिए खूब अच्छे तरीके से इसमें कलर आ चुका है। और रेसिपी पसंद आ रही है तो प्लीज़ वीडियो को एक लाइक ज़रूर कर दीजिए, चैनल पर नए हैं तो सब्सक्राइब भी ज़रूर कर लीजिए। अब यहाँ पर हमने एक तवा ले लिया है, तवा मैं यूज़ कर रही हूँ अगारो का हार्ड एनोडाइज्ड। परचेस लिंक आपको इसका डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा। तो देखिए यहाँ पर हमने ये चिकन लगा देना है। तवे को पहले गरम कर लेंगे, उसके बाद यहाँ पर चिकन के पीसेस लगा देंगे। तो देखिए तीन पीसेस लिए थे, परफेक्टली ये तवे पर आ चुके हैं। आपके पास बड़ा तवा है तो वो भी ले सकते हैं। तो फ्लेम को पहले हमने हाई कर लिया, उसके बाद यहाँ पर लो कर लिया है ताकि दही फटे ना। दही थोड़ा थोड़ा सा डालते जाएंगे, एक साथ नहीं डालना है, थोड़ा थोड़ा सा चिकन के ऊपर डालेंगे। और देखिए जब दही डालेंगे तो उसके बाद इसको थोड़ा सा पलट देना है। फिर से हमने इसके ऊपर दही को पोर करना है चम्मच की मदद से थोड़ा थोड़ा सा। और ये देखिए इस तरह से हमने फिर से इसको पलट दिया है। तो सभी पीसेस को हम इस तरह से पलट देंगे। अभी हमने ऑयल वगैरह नहीं डाला है, फिर से जो भी बचा था सारा दही इसके ऊपर हमने डाल दिया। अब देखिए जो हमने थोड़ी सी हरी मिर्च काटी है तो ये ऐड कर देंगे। तीन से चार हरी मिर्च कट कर लें और लेमन जूस दो कट कर लिए, इस तरह से स्लाइसेस में वो ऐड कर दिए। कवर करेंगे। कवर करने के बाद यहाँ पर लो टू मीडियम फ्लेम पर दस मिनट के लिए छोड़ देंगे पकने के लिए। बीच में आप चेक करते रहिए ताकि ये जले ना, इसका मॉइस्चर सूखे ना, क्योंकि मॉइस्चर सूख जाएगा तो ये जल जाएगा, क्योंकि हमने ऑयल वगैरह ऐड नहीं किया है। अब देखिए हम इस पर लगाएंगे ऑयल, खोल कर देख लिया है, कवर कर दिया था लो लो टू मीडियम फ्लेम पर। अब इसके ऊपर लगाएंगे हम ऑयल, क्योंकि हमने ऑयल वगैरह नहीं लगाया था। अच्छे से इसको सेकेंगे, उलट पुलट कर कर खूब अच्छे से सेक लीजिएगा। तो यहाँ पर मैं लेमन के बारे में बताना चाहूँगी, नींबू के बारे में। देखिए छोटे साइज़ के थे मेरे पास, तो मैंने यहाँ पर दो नींबू कट किए, क्योंकि थोड़ा सा कड़वापन होता है छोटे नींबुओं में, बट मेरे पास नहीं थे तो मैंने इसी से काम चला लिया। आप बड़े लीजिएगा, उसमें कड़वापन नहीं होता तो वो ऐड कीजिएगा, वरना आप बोलेंगे अगर छोटे नींबू डालेंगे कि इसमें कड़वापन आ गया। अब देखिए खूब अच्छे तरीके से हमने इसको उलट पुलट कर कर सेक लिया, खूब अच्छा कलर आ गया। ये देखिए यहाँ पर सर्व कर लिया।
तो मैंने इसको सर्व किया था रुमाली रोटी के साथ। देखिए मैं तोड़कर दिखाना चाहूँगी, देखिए एकदम सॉफ्ट जूसी मॉइस्ट बनकर तैयार हुआ है। तो आप इसको रुमाली रोटी के साथ खाइए या फिर ऐसे भी एज अ स्टार्टर खा सकते हैं। बहुत ही ज़्यादा मज़ेदार बना है, एकदम चटपटा सा, मतलब बहुत ही मज़ेदार। वो तो आपको ट्राई करना पड़ेगा, जब आप बनाएंगे और खाएंगे सच में आप तारीफ़ करते नहीं थकेंगे इस रेसिपी की। तो ट्राई ज़रूर कीजिएगा इस तरह से, और जब भी आप ट्राई करते हैं ना तो मुझे कमेंट्स कर कर ज़रूर बताइएगा कि आपकी रेसिपी कैसी बनी। उम्मीद करती हूँ आज की मेरी ये रेसिपी आपको पसंद आई होगी। रेसिपी पसंद आई हो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब करें, वीडियो को लाइक करें। इंशाअल्लाह नई रेसिपी के साथ फिर हाजिर होंगी। अपना बहुत सारा ख्याल रखें, तब तक के लिए अल्लाह हाफिज़।